सूपर मैन, सूपर वोमन, स्पाइडर मैन, एक अंडर्वेर पहनता है, अपनी पैंट के उपर दूसरा अंडर्वेर पर बेल्ट पहनता है, तीसरा उसे अपने सिर पर रखता है, हमें इस सामान ने समझदार इनसान चाहिए, हमें महामानव नहीं चाहिए, ये एक बड़ी चीज है, इसे समस्य न समझें, नमस्कारम सद्गुरू, क्या आप खुद पर संधे करने के बारे में बता सकते हैं और इसे मिटाया कैसे जाए? खुद पर संधे अच्छा है, मुझे पता है कि सभी कह रहे हैं, खुद पर विश्वास करें, विश्वास करें, मैं कहूंगा, क्रिप्या खुद पर संधे करें, कुछ गलती हो, तो हमेशा पहले ये देखे कि वज़ा शायद आप हैं, मैं आपको हर समय यही सिखाता हूँ, आपके जीवन में जो भी सही या गलत हो, सबसे पहले ये देखें, शायद मेरी वज़ा से हुआ है, ध्यान से देखें, वज़ा आप नहूं, तो दूसरों को द देखें, तथा कतित आत्म विश्वासी बिवकूफ सभी को परिशान करते हुए जी रहे हैं, थोड़ा सा संदे, आप में थोड़ी समझ लाएगा, आप धर्ती पर थोड़ी कोमलता से जीएंगे, आत्म विश्वास या कोई भी विश्वास आपको सपश्टता के बिना आत से विनाश होगा, दुनिया को, धर्ती को और हमारे आसपास के जीवों को जितना नुकसान हुआ है, ये इसी लिए है क्योंकि सपश्टता के बिना आत्म विश्वास है, अगर आपको अपने काम को लेकर थोड़ा संदे होता है, तो आप कुछ करने से पहले दस बार सोचते है ना, और वो एक समझदार दुनिया होगी, मैं चाता हूँ कि सभी में कुछ आत्म संदे हो, कृपया ये ना सोचें कि आप परफेक्ट या महा मानव या कुछ हैं, महा मानवों को चले जाना चाहिए, हमें धर्ती पर बस मानवों की जरूरत है, उन्हें अंडर्वेर पहन एसे लोग पसंद नहीं हैं, ये सब ही सूपर हीरो, मुझा लगता है कि लग भग सभी कैलिफोर्या में पैदा हुएं, है न? क्या मैं सही हूँ? सूपर मैन, सूपर वोमन, स्पाइडर मैन सभी कैलिफोर्निया में पैदा हुए है कोई पैंट के ऊपर अंडर्वेर पैंता है दूसरा अंडर्वेर पर बेल्ट पैंता है तीसरा उसे अपने सिर पर रखता है और ऐसा करके वो सूपर है नहीं, हम सामान्य, समझदार इंसान चाहते है हमें महामानव नहीं चाहिए क्योंकि उन्होंने हमेशा बेवकुफी किये जो लोग खुद को सूपर मानते हैं उन्होंने हमेशा बेवकुफी करके जीवन को नुक्सान पहुँचाया है हम समझदार सामान्य आनंद मैं इनसान चाहते हैं तब यहाँ एक सुन्दर जीवन होगा और सामान्य मनुष्यों को हमेशा अपने हर काम पर संदे करना चाहिए क्योंकि आप इस अस्तित्व को कभी भी पूरी तरह नहीं देख सकते आप अस्तित्व को हमेशा छोटे छोटे टुकड़ों में ही देख रहे हैं हमेशा छोटे टुकड़ों के साथ अगर आप में बहुत आत्म विश्वास है तो आप खतरनाक है छोटे टुकडों से हम छोटे काम कर पाते हैं हम पूरे अस्तित्तों को चलाना नहीं जानते ठीक है? आत्म संदे होना सबसे अच्छा है ये एक बड़ी चीज है इसे समस्याना माने आप उनती आत्म विश्वासी बेवकूफों की तरह बनने की कोशिश न करें जो इस धर्ती को नुकसान पहुँचा रहे हैं और सोचें कि आप उनके जैसा बनना चाहते हैं नई, संदे ठीक है हाँ, संदे अच्छा है संदे यानि आप सत्य की खोज कर रहे हैं अपने संदे को शक में न बदलें शक बिमारी है कुछ गलत ही होगा ये शक है कुछ गलत हो सकता है ये ठीक है ठीक है ये आपको सचेत और जागरूक रखता है हमेशा सतर्क, आलस नहीं आता हाँ ये जीने का अच्छा तरीका है ये जीने का अच्छा आता